जैसरी करश्ण मित्रो मित्रो आज आपको हम बताने जा रहे हैं देने के राशी फल दिनांक 26 सितंबर 2022 सोमवार के दिन का तो आज के देने के राशी फल के अनुसार आज शुब ग्रहों की द्रश्टी वो भगवान शिव की करपा से आज 12 में से 6 राशीयों को भाग्य का भरपूर सांत मिलेगा इन 6 राशी वालों में आज है मेश, करक, कन्या, वरश्चिक, धनू और मेन राशी वाले लोग वही अन्य राशीयों के लिए आज का दिन सामाने रहेगा तो मित्रो आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल एश्ट्रो गुरुजी में यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ये दिन नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकान को अवश्य दबाएं जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे आप नित्यका राशी फल नई नई ग्यानमरधक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें तो आज आश्वी नमास शुकल पक्ष की प्रतिपदा तिथी है सोमवार का दिन है आज दिन की सुर्वात हस्त नक्षत्र से होगी और कन्या राशी में चंद्रमा का संचरन होगा आज सुर्योदेई प्रात हकाल 6 बच के 11 मिनिट पर होगा और सुर्यास्त साम 6 बच के 13 मिनिट पर होगा आज राहुकाल प्रात हकाल 7 बच के 41 मिनिट से आरंब हो करके प्रात हकाल 9 बच के 11 मिनिट तक राहुकाल रहेगा तो आज राहु काल के दोरान आप कोई भी शुब मांगलिक वा नया कार्य शुरू नहीं करें इस समय अवधी में किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करने से भी बचें आज दिशा सुल रहेगा पूर्वदिशा में तो आज के दिन आप पूर्वदिशा की और मुख करके करना संथरों का अधिक सदिक संख्या में जाप करके यात्रा आप कर सकते हैं और आज का सरवस्रेश्ठ अतिसरेश्ठ मुहुर्त अभी जीत मुहुर्त आरंब होगा प्राताह काल 11 बच के 48 मिनट से आरंब हो करके दोपहर 12 बच के 36 मिनट तक सरवस्रेश्ठ वशुब मुह पूर्थ में आप कोई भी शुब मांगलिक और नया कार्य आरंब कर सकते हें या किसी भी नई वस्तू की खरीदारी आप करना चाहते ह। तो इस महुरत में आप कर सकते ही तो अब जानी अपनी जन्म राशी के अनुसार आज आपके भागी के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी राशी के अनुसार क्या खास उपाय करना चाहिए जिससे की दिन आपका शूब रहे और कारी छेतर में भी आपको आज आप अपनी योग्यता के अनुरूप पुरुसकार या सम्मान प्राप्त कर सकेंगे। आज आपका भाग्यशा लियंक चार है, शुब रंग आपका पीला रंग है, पीले रंग का प्रियोक कारिशेतर में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी। आज का दिन इस प्रकार से रहेगा, आज व्यावसाइक महतुकांग्ची योजनाएं आप सुरू कर सकते हैं, अगर आप उच्च अध्यन या नोकरी आदी के लिए विदेश या दूर जाना चाहते हैं तो आप निरास नहीं होंगे। यदि पेत्रक संपत्ती के संबंद में कोई मामला आपका लंबित है तो यहाँ आपके पक्ष में तय होगा। व्यापार व्यवसाय से जुड़ा कोई बड़ा मसला आज हल हो सकता है। भगवान शिव की गंद पुष्प अक्षत के द्वारा पुजन करें। मिश्री का भूग लगा करके बिलवपत्र चड़ावें। यथा शक्ती शिवजी के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कारी में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगले राशी है मिथुन। मिथुन राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज योजनाओं को आप पूर्ण रूप से क्रियानिवित कर सकते हैं। और वहां आपके लिए लाबदाएक भी सिद्ध होगी। नोकरी पेशा लोग कारिय स्थल पर अपने कारिय और करतेवे निष्ठा के लिए उचित प्रसंसावा सम्मान प्राप्त कर सकते हैं। परिवार के किसी सदच्ची की परेशानी समझ करके उसकी सहायता आप करें बहतर होगा। पुरानी समस्याओं से मुक्ति मिलने का दिन हैं। प्राम मंत्रों का जाप करें। इसा करने से कारिय में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशी है करक। करक राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। कि आज जो है साहित्य कला लेखन संगेत फिल्मों या खेल जैसे रचनात्मक छेत्रों से जुड़े लोगों को अपनी प्रतिभा दिखाने का अवसर मिलेगा। और आकरशक डील आपके हाथ लग सकती है। आज आपका आर्थिक पक्ष पहले की अपेक्षा काफी मजबूत होगा। आपका विशेश उपाई इस प्रकार से हैं। प्रातह का लिश्नान करने के पस्चात शिव परिवार की गंद पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें। मिठाई का भोगर पित करें। यथा शक्ती शिव जी के नाम मंत्रों का जाप करें। इसा करने से कारे में आपक सफल होंगे और ग्राहकों के साथ इस्थाई संबंद बना पाएंगे। आप अपनी योग्यता को साबित करने के लिए बहतर आउसरों का लाग उठा पाएंगे। बिजनेस और कारे चेतर से जुड़ा हुआ कोई पैसा आपको मिल सकता है। कारोबारी यातरा में अनुकूल सोदे आपके द्वारा होंगे। आज आपको भाग्य का साथ 81 प्रतिसत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्य शालियंक 6 है। शुबरंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रियोग कारी छेतर में आज अधिक सदिक आप तो आज कारी में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपाय इस प्रकार से है। प्रातहकाल इसनान करने के पश्चात गंद पुष्प अक्षद के द्वारा शिव परिवार की पूजन करें। शिव जी को मिस्री का भुगर पीत करें बिलव पत्र चड़ावे यथा शक्ती शिव जी के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कारी में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशी है कन्या। कन्या राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। कि आज अपने गुप्त सत्रू द्वारा बनाई गई। कुछ समस्याओं का सामना आपको करना पड़ सकता है। सतर करें। अधिकारियों के साथ व्यवार करते समय आपको अधिक सावधान रहना चाहिए। उनका विरोत करने से बचें। व्यावसाइक संदर्ब में कुछ नए परिवर्तन हो सकते हैं। पुराने करजों से मुक्ती मिले हैं। पिले रंग का प्रेयो कारेश्चेत्र में आज अधिक सदिकाप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी। तो आज के दिन कारे में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपाह इस प्रकार से हैं। प्रातहकाल इसनान करने के पस्च Security के शुद्ध घीं का दिया जला करके पंच मेवा का भोगर पित करें बिलवपत्र चड़ा करके भगवान शिवजी के नाम मंत्रों का यथा शक्ति जाप करें ऐसा करने से कारे में आपको अच्छी सफलता मिलेगी अगले राशी ही तुला तुला राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा व्यवसाईयों को नए रुजान और मार्ग मिलेंगे जो उनकी नगदी में वरद्धी करेंगे आज आपकी वित्ती स्थिती काफी मजबूत रहेगी और आपको धन संबंदी मामलों में सकारात्मक परिणाम मिलेंगे आपकी बच्चत आपके परिवार के लिए लापकारी रहेगी आज नए मित्र आपके द्वारा बन सकते हैं आप घर के सदस्यों की इच्छाओं को समझने की कोशिश अवश्य करें आज आपको भाग्य का साथ नभ्य प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका भाग्य शाली अंक दस है शुब रंग आपका केसरिया रंग है केसरिया रंग का प्रियोग कारी छेत्र में अज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज कारी में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपा इस प्रकार से है भगवान सीव जी को कच्चे दूद में केसर मिला करके शनान करावे और मिश्री का भोगर पीत करके भगवान शिव जी के नाम मंत्रों का जाप करें ऐसा करने से कारी में आपको अच्छी सफलता मिलेगी अगले राशी है वरश्चिक वरश्चिक राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आज प्रयास करने से कारी चेतर में सफलता मिलेगी आपका आत्मविश्वास भी बहतर होगा आज आपका सामाजिक दाइरा बढ़ेगा और आपको चमहत्वपूर्ण कनेक्शन या संबंद इस्थापित करेंगे योजना बनाकर काम करने से आप काफी सफल रहेंगे प्रापर्टी संबंदित कारे करते समय आज आपको सतर करहने की आवशक्ता रहेगी तो आज आपको भाग्य का साथ 95 प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका भाग्य शालियंक छे है शुबरंग आपका आस्मानी रंग है आस्मानी रंग का प्रियोग कारी छेत्र में आज अधिक सदिकाप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारी में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपा इस प्रकार से हिन प्रातहकाल इसनान करने के पस्चात गंद पुष्प अक्षत के द्वारा शिव परिवार की पूजा करें भगवान शिव जी को मिठाई का भोग अरपित करें श्रीफल चड़ावें और यथा शक्ती शिव जी के नाम मंत्रों का जाप करें इसा करने से कारी में आपको अच्छी सफलता मिलेगी अगले राशी है धनू धनूराशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आज कई वित्ती फाइदे आपको मिल सकते हैं आप असीम दोलत के मालिक बन सकते हैं आए के नए नए इस्तरोत्र बनेंगे व्यावसाइक संदर्म में अच्छा वक्त रहेगा परिणाम आपके पक्ष में रहेगे आपकी नीजी जिन्दगी में सब कुछ उत्तम रहेगा आकस्मिक लाप के अवसर मिलेंगे नया व्यावसाइद चाहते हैं तो सावधानी बरते नोकरी आदी की तलास में लगे युवाहों को सफलता मिलेगी आज आपको भाग्य का साथ पिचोतर प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका भाग्य शाली अंक साथ है शुब रंग आपका नीला रंग है नीले रंग का प्रियोग कारे छेत्र में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारे में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपा इस प्रकार से हैं प्रातहकाल इसनान करने के पश्चात भगवान सीवजी के गंद पुष्प अक्षत के द्वारा पुझन करें रितू फल का भोग अर्पित करके बिल्व पत्र चड़ावें यथा शक्ती शिवजी के नाम मंत्रों का जाप करें इसा करने से कारे में आपको अच्छी सफलता मिलेगी अगले राशी है मकर मकर राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आज का दिन बहुत अनुकूल नहीं रहेगा स्वास्त के संदर्भ में आप कुछ पुरानी बिमारियों से प्रभावित हो सकते हैं सतर करहें सरीर के निचले हिस्से में कुछ परेशानिया हो सकती है स्वास्त का ध्यान रखें कोर्ट काचरी में चल रहे मामले आपके सुलच जाएंगे कारोबारी यात्रा के योग हैं जिससे लाब मिलेगा घर में किसी मांगलिक कारी संबंदी योजनाएं बनेगी आज आपको भाग्य का साथ 65 प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका भाग्य शाली अंका आठ है शुबरंग आपका बेंगनी रंग है बेंगनी रंग का प्रयोग कारी छेतर में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाब की प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारी में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपा इस प्रकार से है प्रातहकाल इसनान करने के पश्चात शिव परिवार की गंद पुष्पा अक्षत के द्वारा पुजन करें भगवान सिव जी को रितूफल और मिश्री का भोगर पित करें बिल्व पत्र चड़ा करके शिव जी के नाम मंत्रों का जाप करें ऐसा करने से कारी में आपको अच्छी सफलता मिलेगी अगली राशी है कुम्भ कुम्भ राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा प्रतियोगिता आदी में हिस्सा लेने वालों के लिए दिन काफी अच्छा रहेगा व्यावसाई कारियों में कुछ अनावश्यक तनाव उत्पन हो सकता है जिस कारण आपका मन थोड़ा विचलित हो सकता है धेर्य धारन करें प्रेम करने वालों के लिए समय सहयोगी रहेगा, इनकम भी आपकी अच्छी रहेगी, आज आपका आत्म विश्वास भी पहले से काफी अच्छा रहेगा, अधूरे पड़े कारियों को करने की कोशिश करें सफलता मिलेगी, आज आपको भाग्यकासांत 70% प्राप्त होगा, आज आपका भाग्यशाली अंक चार है, शुब रंग आपका सफेद रंग है, सफेद रंग का प्रियोग, कारिय छेतर में आज अधिक सधिकाप करेंगे, तो आपको विश्वास भाप्त की प्राप्त होगी, तो आज के दिन कारिय में विश्वास सफलता पाने के लिए अगली राशी है मीन, मीन राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा, आज आपकी लोग प्रीत्या चरम पर रहेगी और आप बहुत दूसरों पर अधिक प्रभाव डाल पाएंगे, यदि आप अधिकारियों के साथ टकराव से बचे रहें, तो चेतर में अच्छी प्रगती करेंगे, आपके दुस्मन आपका कुछ बिगाड नहीं पाएंगे, नोकरियादी करते हैं तो तरक्की के योग बनेंगे, अपनी योजनाएं गोपनी रखें, किसी के साथ सेयर करने से बचें, तो आज आपको भागी का साथ 81 प्रतिसत प्रातहकाल इसनान करने के पस्चाद, शिव परिवार की गंद पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें, पंचमेवा और रितुफल अरपित करें, यथा शक्ती शिव जी के नाम मंत्रों का जाप करें, इसा करने से कारे में आपको अच्छी सफलता मिलेगी, तो मित्र आशा करता हूँ कि आपको हमारी यह देनिक राशी फल की जानकारी पसंद आई होगी, यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें, धन्यवाद जैस्रीक रश्न मित्रों फिर मिलेंगे